हेलो फ्रेंड्स, ये class 10th mathematics की पहली वीडियो है। इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे polynomial के बारे में। तो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को Subscribe कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए।
An equation in the form of px is equal to a0 plus a1x plus a n x square plus dot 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 plus a n x raised to n is called polynomial. कोई भी इक्वेशन जो a zero plus a one x plus a two x square plus dot dot plus a n x raise to n के फॉर्म में हो उसे हम polynomial कहते हैं। जहाँ पर a zero, a one, a two n, a n ये कांस्टेंट नंबर्स होते हैं, रियल नंबर्स होते हैं। जैसे वन हो गया, टू हो गया, नाइन हो गया, minus nine, one by two, zero point four, कोई भी ऐसा नंबर होगा।
और
जहाँ पर x एक वेरिएबल क्वांटिटी होती है, मतलब ये polynomial x के साथ वेरी करता है। अगर हम पी एक्स, x के जगह पे हम फाइव रखते हैं तो इस इक्वेशन का वैल्यू कुछ और आएगा। अगर हम यहाँ पे टू रखते हैं तो मुझे यहाँ पर भी टू, यहाँ पर भी टू और यहाँ पर भी टू, मतलब जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ टू रखना पड़ेगा, तो इक्वेशन की वैल्यू कुछ और आएगी। मतलब फाइव रखा तो कुछ और, और टू रखा तो कुछ और, ऐसे भी कोई और नंबर रखे तो वैल्यू कुछ और आएगी। तो इसका मतलब क्या है, this equation varies with x. तो polynomial के लिए कंडीशन क्या हुआ, जो ए, ए ज़ीरो, ए वन और ए टू और ए एन, जो मतलब x के कोफिशिएंट्स हैं वो एक रियल नंबर होने चाहिए, और जो x का पावर है वो हमेशा क्या होना चाहिए, ये एक हमेशा पॉजिटिव इंटीजर होना चाहिए। ठीक, अब हम एग्जाम्पल देखते हैं polynomial का। जैसे थ्री एक्स प्लस फाइव एक polynomial है। polynomial का सिंपल मतलब जिसमें एक से ज़्यादा टर्म है, टर्म हो, तो यहाँ पे थ्री एक्स एक अलग टर्म है और फाइव एक अलग टर्म है। वैसे ही यहाँ पर भी फोर वाई स्क्वायर एक, एक टर्म हो गया, ये दो टर्म और ये तीन, तीन टर्म को मिलाकर क्या हो जाएगा, ये एक polynomial है। अब आप सोचेंगे इसमें का बाकी सब, बाकी सब जो टर्म था स्क्वायर, क्यूब वगैरह वगैरह, एन तक जो पावर रेस्ट हुआ था वो सब कहाँ है। तो इस, तो इस, इसका सिंपल मतलब ये है कि इस इक्वेशन में जो x का कोफिशिएंट है वो थ्री है और बाकी नंबर्स का जो कोफिशिएंट है जैसे ए, ए टू के बदले, ए थ्री के बदले और ए एन, ये सब क्या है, यहाँ सब यहाँ पे ज़ीरो है और ज़ीरो से किसी भी नंबर में मल्टीप्लाई करने पर ज़ीरो हो जाता है। और मैंने कहा था कि जो कोफिशिएंट होने चाहिए वो एक रियल नंबर होने चाहिए, तो ज़ीरो भी तो एक रियल नंबर ही होता है, तो इसलिए ज़ीरो से मल्टीप्लाई होकर सारे नंबर ज़ीरो हो गए और सिर्फ यहाँ पे जो x का मल्टीपल है वही एक थ्री है, एक नॉन जीरो नंबर है, इसलिए यहाँ पे थ्री एक्स प्लस फाइव हुआ। अब इस polynomial इन एक्स, इसका मतलब ये है this equation is polynomial in x, इसका मतलब ये है कि इस polynomial की जो वैल्यू है वो x के साथ वेरी कर रहा है, मतलब सिंपली यहाँ पे जो वेरिएबल टर्म है वो x है।
और कह रहा है कि ऑफ डिग्री वन, डिग्री का मतलब होता है highest power of variable term, मतलब x का जो हाईएस्ट पावर होता है किसी भी इक्वेशन में वही उसकी डिग्री होती है। तो इस इक्वेशन में जो x का हाईएस्ट पावर है वो वन है। वैसे ही दूसरे इक्वेशन को हम देखते हैं, four y square minus three y plus eight, ये एक polynomial है in y of degree two. Y में क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो वेरिएबल टर्म है ये यहाँ पे y है, इसलिए this is polynomial in y and इसकी जो डिग्री हो जाएगी वो टू हो जाएगी। क्यों? क्योंकि जो वेरिएबल नंबर y है इसका हाईएस्ट पावर इस इक्वेशन में टू है। और ये जो थर्ड नंबर है ये एक polynomial नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो वेरिएबल टर्म है y, इस y का पावर क्या है? इस y का पावर है वन बाई टू। और polynomial की कंडीशन होती है कि वेरिएबल टर्म का जो पावर सिर्फ एक पॉजिटिव इंटीजर होना चाहिए, और ये <clears throat> वन बाई टू एक इंटीजर नहीं है, इसलिए ये polynomial नहीं है। अब देखिए, polynomial of degree one is linear polynomial. Polynomial का अगर डिग्री वन हो तो उसे हम लीनियर polynomial कहते हैं, और अगर उसका डिग्री टू है और डिग्री टू है तो उसे हम क्वाड्रेटिक कहते हैं, और डिग्री थ्री है तो उसे हम क्यूबिक कहते हैं। डिग्री का मतलब तो हमने बता ही दिया है। डिग्री का मतलब जो वेरिएबल टर्म का हाईएस्ट पावर होता है उसी को हम उस इक्वेशन का डिग्री कहते हैं। और आप चिंता ना करें, आपको फोर या फोर से अधिक डिग्री वाले इक्वेशन नहीं मिलेंगे। For example nine x plus six, ये एक polynomial है जिसका डिग्री क्या है? इसका डिग्री वन है, क्योंकि हम एक्स की पावर वन लिख सकते हैं, और ये एक polynomial इन एक्स है। दूसरा equation five x square plus five x minus eight, इस इक्वेशन का डिग्री टू है, जो कि ये, ये भी एक polynomial इन एक्स है। तीसरे, तीसरे का देखिए, तीसरे का तीसरा इक्वेशन है y cube plus two y square minus root three into y plus three, ये एक polynomial है जिसका डिग्री थ्री है, क्योंकि y का जो हाईएस्ट पावर इस इक्वेशन में है वो थ्री है। Now value of polynomial at a given point, इसका मतलब ये है कि किसी एक पॉइंट पर polynomial की वैल्यू क्या है। जैसे पॉइंट थ्री पर इस polynomial की वैल्यू क्या होगी, तो सिंपली जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ वहाँ हम थ्री पुट करेंगे और जितना वैल्यू आएगा वही उस polynomial की वैल्यू होगी उस पॉइंट पे, एक गिवन पॉइंट पे। हमारे लिए यहाँ पर गिवन पॉइंट क्या है, थ्री है, तो हम थ्री रख रहे हैं जहाँ जहाँ एक्स है। सॉरी, यहाँ पर क्यूब, यहाँ पे स्क्वायर होगा क्योंकि इस इक्वेशन में स्क्वायर है। तो थ्री का स्क्वायर नाइन प्लस यहाँ पे मैंने थ्री रखा तो यहाँ पे थ्री आया, nine plus three plus three, three three six nine fifteen. इस इक्वेशन की वैल्यू, ये इस polynomial के वैल्यू एट पॉइंट थ्री पर फिफ्टीन आई, इसका मतलब ये है। अब जीरोज ऑफ polynomial क्या होते हैं, ज़ीरोज़ ऑफ polynomial वो एक सिंपली नंबर होते हैं जिस नंबर पे उस polynomial की वैल्यू ज़ीरो आ जाए। जैसे मान लीजिए हम जीरो, अल्फ़ा एक जीरो तब होगा अगर हम एक्स या फिर वाई जो वेरिएबल है उसके स्थान पर अगर हम अल, अल्फ़ा रखते हैं और उस polynomial की वैल्यू ज़ीरो आ जाती है, तो हम जी अल्फ़ा को क्या कहेंगे कि अल्फ़ा ज़ीरो है उस polynomial का। फॉर एग्जांपल ये एक polynomial है, इसमें अगर हम थ्री रखेंगे तो ये इस polynomial की जो वैल्यू होगी वो ज़ीरो हो जाएगी। रख के देखते हैं, नाइन थ्री रख रहे हैं हम एक्स के स्थान पे तो नाइन हो जाएगा, minus six minus three, minus six and minus three, minus nine, nine minus nine equal zero. इसका मतलब क्या है, अगर हम एक्स के स्थान पे थ्री रखें इस इक्वेशन में तो इस polynomial की वैल्यू, इस इक्वेशन की वैल्यू ज़ीरो है। इसका मतलब क्या है, एक्स इस polynomial का ज़ीरो है। Okay, now we will see the relation between zeros and coefficients of a quadratic polynomial. Quadratic polynomial क्या होता है? क्वाड्रेटिक polynomial वो होता है जिस इक्वेशन की, जिस polynomial की हाईएस्ट डिग्री टू होती है। मैंने बताया था अगर टू हाईएस्ट पावर होगा तो उसे क्वाड्रेटिक कहते हैं, अगर वन होगा तो लीनियर, अगर थ्री होगा तो क्यूबिक कहते हैं। तो हमको रिलेशन देखना है क्वाड्रेटिक polynomial से। और कॉफिशिएंट मतलब होता है, कॉफिशिएंट्स, कॉफिशिएंट्स के मतलब होते हैं जो वेरिएबल टर्म होते हैं एक्स या फिर वाई, उसके गुणांक यानी उसके मल्टीपल्स को हम कॉफिशिएंट कहते हैं। और ज़ीरोज़ मैंने बताया था, ज़ीरोज़ वो वैल्यू होते हैं जिस, जिस वैल्यू पे उस polynomial की, उस polynomial का वैल्यू होगा वो ज़ीरो होगा। तो वैसे नंबर्स अगर, अगर क्वाड्रेटिक polynomial है तो उसके दो ज़ीरो होंगे, मतलब इसका मतलब दो ऐसे रियल नंबर्स होंगे जिस वैल्यू पर polynomial, जिस पॉइंट पर polynomial ज़ीरो होगा। अगर लीनियर, लीनियर, लीनियर polynomial है तो एक ऐसा पॉइंट होगा जहाँ पे उस polynomial की वैल्यू ज़ीरो होगी। अगर क्यूबिक है तो वो थ्री ऐसे पॉइंट्स होंगे, थ्री ऐसे रियल नंबर्स होंगे जहाँ पे वो ज़ीरो होगा, उस polynomial की वैल्यू ज़ीरो होगी। तो हमें रिलेशन देखना है क्वाड्रेटिक polynomial और उसके कॉफिशिएंट और उसके ज़ीरोज़ में। तो सबसे पहला रिलेशन होता है P x is equal to x square minus alpha plus beta plus alpha into beta. इसका मतलब ये है कि अगर हमें किसी polynomial के दो सिर्फ हमें जीरोज पता हो, अल्फ़ा और बीटा यहाँ पे इसके जीरोज है, तो हम polynomial फॉर्म कर सकते हैं। कैसे? एक्स स्क्वायर हमें रखना ही रखना है, एक्स स्क्वायर यहाँ पे हम वाई स्क्वायर भी रख सकते हैं। ये हम पे डिपेंड करता है कि हम किस नंबर के साथ उस polynomial के वैल्यू को वेरी कराना चाहते हैं। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे simply x square, alpha beta मान लीजिए दो जीरोज़ हैं, टू एंड थ्री मान लीजिए उसके दो जीरोज़ हैं, तो हम क्या करेंगे, X square minus alpha plus beta three plus two becomes five into x plus alpha into beta मतलब two into three becomes six. तो ये क्या हो गया, ये एक polynomial हो गया जिसके वैल्यू, जिसके ज़ीरोज़ टू और थ्री हों और उसका डिग्री टू है। टू इसलिए डिग्री है क्योंकि हमारे पास जो इसके ज़ीरोज़ हैं वो दो हैं। अगर हमें ज़ीरोज़ तीन, अगर हम ज़ीरोज़ तीन रख लेंगे तो वो हमें जो इक्वेशन प्राप्त होगा, polynomial प्राप्त होगा, वो एक क्यूबिक होगा जिसको फॉर्म करने का फॉर्मूला अलग होगा। और दूसरा रिलेशन होता है sum of zeros equal to minus coefficient of x upon coefficient of x square. और तीसरा जो रिलेशन होता है product of zeros equals constant term upon coefficient of x square. जैसे हम इस इक्वेशन से इस जो पहले वाला जो हमने इक्वेशन फॉर्म किया था टू और थ्री से, उससे हम इसका रिलेशन देखते हैं। तो हमने लिया था टू और थ्री, दो इसके जीरोस थे, तो देखते हैं सम ऑफ जीरोस क्या हो जाएगा, two plus three equals five, दो जीरोस थे, equals minus coefficient of x, दो उसमें कोफिशिएंट ऑफ एक्स क्या था माइनस फाइव, तो हम रखेंगे minus into coefficient of x minus five upon coefficient of x square. तो एक्स स्क्वायर का उसमें कोफिशिएंट वन आया था, तो हम क्या रख लेंगे वाई, सॉरी वन। तो इसका मतलब ये वेरीफाई हो गया यहाँ से minus into minus five upon one equals five, तो ये वेरीफाई हो गया। दूसरा रिलेशन होता है product of zeros equal to constant term upon coefficient of x square. Product of zero six होगा, two into three becomes six equals constant term इसमें हमें मिला था six upon coefficient of x square, coefficient of x square one था, तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा सिक्स। इसका मतलब ये भी वेरीफाई हो गया। तो ये इसमें तीन रिलेशन होते हैं, एक इक्वेशन को फॉर्म करने का, और दूसरा होता है sum of zeros equal to minus coefficient of x upon में कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, और तीसरा रिलेशन होता है product of zeros equals constant term upon coefficient of x square. हमारे पास एक क्वेश्चन है, find a quadratic polynomial whose zeros are minus sorry one and minus three and verify relation between coefficients and zeros of polynomial. हमको दो जीरोस मिले हैं, एक है वन और दूसरा है माइनस थ्री। तो इक्वेशन बनाने का फॉर्मूला क्या हमारे पास था, P x equals x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta. Simply हमें कुछ नहीं करना है, इसमें इसकी वैल्यूज़ को रख देना है, तो हो जाएगा P x equals x square के एक्स स्क्वायर को एज it is छोड़ देना है, क्योंकि यहाँ पे हम इक्वेशन जो फंक्शन है वो एक्स का है, तो यहाँ पे एक्स ही रखेंगे हम। अगर यहाँ पे वाई रखते तो हमें यहाँ पर भी वाई का स्क्वायर करना पड़ता। माइनस अल्फ़ा की जगह पे वन है तो वन एंड बीटा की जगह पे माइनस थ्री है, plus minus three into x plus alpha into beta becomes minus three. Now P x equals x square minus यहाँ पे हो जाएगा minus two minus Two x plus minus three equals x square plus two x minus three. ये इसका polynomial जो फॉर्म करने को हमें मिला था वो है। And now we have to verify the relation between coefficients and zeros of polynomials. तो इस polynomial के दो दो जीरोस जो हैं वो हैं एक वन और एक है माइनस थ्री। और जो रिलेशन होता है coefficients and zeros of polynomial में वो होता है, पहला होता है सम ऑफ जीरोस। तो सम ऑफ जीरोस देखते हैं क्या है, one and plus minus three क्या हो जाएगा, माइनस टू इक्वल्स, और क्या होता है minus coefficient of x. Minus coefficient of x यहाँ पे क्या है, तो कोफिशिएंट ऑफ एक्स यहाँ पे टू है, minus two upon coefficient of x square होता है। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ भी नहीं है, सिंपल एक्स स्क्वायर, इसका मतलब यहाँ पे मल्टीप्लाई किया गया है वन से, तो इसका कोफिशिएंट हो जाएगा वन इक्वल्स माइनस टू। तो पहला रिलेशन हमारा वेरीफाई होगा। दूसरा दूसरा रिलेशन था product of zeros equal to constant term upon में coefficient of x square. Product of zeros देखते हैं, one multiplied by minus three becomes minus three equals constant term, constant term minus three है तो कांस्टेंट टर्म की जगह पे हम माइनस थ्री रख देंगे upon coefficient of x square. Again coefficient of x square जो है हमारे पास वन है, तो क्या हो जाएगा ये भी माइनस थ्री। इसका मतलब हमने दोनों दोनों रिलेशन को भी वेरीफाई कर लिया। इसके ये दो जीरो से हमने एक polynomial भी फॉर्म कर लिया, तो हमारा ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है।